Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class 6 के कंप्यूटर के Chapter 8 को, जो कि है creating webpages using HTML5। तो बेसिकली इस चैप्टर में जो है HTML5 के बारे में डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है आप वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं HTML5 का यूज करके, और साथ ही साथ यहाँ पे जो है आपको CSS के बारे में भी पढ़ने को मिलेगा कि CSS क्या होती है और किस तरीके से जो आप उसको HTML में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और देखिए, एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि जो चैप्टर है वो हो सकता है आपकी बुक में अलग-अलग चैप्टर नंबर पे दिया हुआ हो, तो इस चीज़ से आप लोग कंफ्यूज मत होना। अगर आपकी बुक में कोई भी ऐसा चैप्टर है जहाँ पे कि HTML की बात की जा रही है या HTML से रिलेटेड कोई भी चैप्टर है, तो आपको जो इस चैप्टर को पूरा ध्यान से देखना है, जिससे कि जो आपको समझ में आ सके कि किस तरीके से जो आप HTML का यूज़ करके वेब पेज को क्रिएट करते हैं। तो इस चैप्टर को मैं कवर करूँगा दो पार्ट में। ये जो है इस चैप्टर का पार्ट फर्स्ट है, जिसमें कि जो हम सारी की सारी चीज़ें HTML के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस तरीके से जो आप HTML का यूज़ करके वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं। और इस चैप्टर का पार्ट टू जो होगा उसमें हम CSS को डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है हम CSS को अपने वेब पेज में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है यहाँ पे थोड़ा सा Introduction देखेंगे, क्योंकि HTML को डिस्कस करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि HTML की रिक्वायरमेंट क्यों होती है। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम बात करें आजकल के टाइम में आप जो है इंटरनेट को यूज़ करते हैं, मतलब कि जो इंटरनेट है उसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं, और जो इन्फॉर्मेशन होती है वो किस पे होती है, डिफरेंट वेबसाइट्स पे अवेलेबल होती है। और ये जो वेबसाइट्स होती हैं ये कंसिस्ट किए हुए होती हैं बहुत सारे पेजेस को, तो इन पेजेस को बोला जाता है वेब पेजेस। मतलब कि जो भी इन्फॉर्मेशन आप एक्सेस करते हैं इंटरनेट पे, तो वो किसी न किसी वेबसाइट पर होती है, और वेबसाइट में भी बहुत सारे पेजेस होते हैं, तो उन पेजेस को ही जो है वेब पेजेस बोला जाता है। तो आपने कभी सोचा है कि जो वेब पेजेस होते हैं वेबसाइट के, वो कैसे क्रिएट किए जाते हैं, मतलब कि कौन सी ऐसी लैंग्वेज है जिसका यूज करके इन पेजेस को लिखा जाता है, इन पेजेस को क्रिएट किया जाता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इसका आंसर है HTML। HTML का यूज करके ही जो है आपके जो वेबसाइट्स होती हैं उनके वेब पेजेस को क्रिएट किया जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे इस चैप्टर में हम HTML के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से हम HTML का यूज करके वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को Introduction वाला पार्ट समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि HTML एक्चुअली में है क्या। तो HTML की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है Hypertext Markup लैंग्वेज, और ये क्या है, एक तरीके का कंप्लीट कोड पैकेज है जो आपको ये फैसिलिटी देता है, आपको अलाउ करता है कि आप जो इसकी हेल्प से क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं वेब पेजेस को। और कैसे वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं, आप ऐसे वेब पेज को क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर टेक्स्ट भी होंगे और ग्राफिक्स भी होंगे, मतलब कि ग्राफिक्स और टेक्स्ट दोनों के साथ में जो है आप वेब पेजेस को क्रिएट कर सकते हैं। तो HTML जो है एक सिंपल मार्कअप लैंग्वेज है जो डिस्क्राइब करती है वेब पेज के स्ट्रक्चर को और बिहेवियर को, मतलब कि जो वेब पेज आप क्रिएट करेंगे वो किस तरीके का दिखेगा और वो किस तरीके से बिहेव करेगा, ये चीज़ जो है आप HTML की हेल्प से डिफाइन कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि HTML क्या होता है। अगर आपका एग्जाम में क्वेश्चन आता है what is HTML, तो आपको इतना लिख देना है HTML is a hypertext markup language which is used to create web pages। मतलब कि ये कैसी लैंग्वेज है, Hypertext Markup लैंग्वेज है जिसका यूज किया जाता है वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए। तो मुझे लग रहा है इतनी चीज़ आपको क्लियर होगी होगी। अब देखिए HTML की जब मैंने आपको फुल फॉर्म बताई तो यहाँ पे एक वर्ड आया Hypertext, तो इसका मतलब क्या होता है, इसी तरीके से यहाँ पर मार्कअप आया है तो मार्कअप का मतलब क्या होता है, तो इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। पहले बात करते हैं Hypertext की। तो Hypertext की अगर हम बात करें तो ये है क्या, एक तरीके के ये टेक्स्ट होते हैं जिन पे कि स्पेशल फीचर अप्लाई किया हुआ होता है जिसको कि लिंकिंग बोला जाता है। मतलब कि सिंपल वे में अगर हम कहें तो ऐसे टेक्स्ट जिस पे कि कोई ना कोई लिंक लगा हुआ है किसी वेब पेज या फिर डॉक्यूमेंट के लिए, तो उसको बोला जाता है Hypertext. मान लीजिए यहाँ पे जो है अदर वर्ड लिखा हुआ है ये, और इस पे जो है मैं कोई लिंक लगा दूं, जैसे इस वर्ड पे मैं क्लिक करूं तो कोई और वेब पेज खुल जाए, तो ऐसे केस में जो वर्ड है आपका, जो अदर वाला वर्ड है, इसको आप बोलेंगे Hypertext. तो ये ऐसे टेक्स्ट होते हैं जहाँ पे कि लिंक लगा हुआ होता है जिसको कि Hypertext बोला जाता है। जैसे ही आप इन पर क्लिक करते हैं तो क्या होता है, न्यू वेब पेज जो है वो आपके सामने ओपन हो जाता है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा Hypertext क्या होता है। थोड़ा सा यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल से समझाता हूँ मैं आपको। मान लीजिए आपके पास में एक पेज वन है, तो पेज वन पे इस तरीके से लिखा हुआ है दिस इज पेज वन, और यहाँ पे इस तरीके से टैग लिखा हुआ आ रहा है click here to open page two, जो कि पेज टू मान लीजिए आपने इस तरीके से बना रखा है, मतलब कि आपने दो वेब पेज बना रखे हैं, एक बना रखा है पेज वन के नाम से और दूसरा बना रखा है पेज टू के नाम से। अब पेज वन में आपने यहाँ पे ये टेक्स्ट लिख दिए हैं click here to open page two, और इस पे जो है इस वाले पेज को क्या कर दिया है, लिंक कर दिया है। तो जैसे इन वाले टेक्स्ट पे क्लिक करा जाएगा, ये वाला जो वेब पेज होगा वो ओपन हो जाएगा। तो ये जो टेक्स्ट है, ये जो टेक्स्ट लिखे हुए यहाँ पे नीचे हैं जो कि ब्लू कलर में है, इनको हम बोलेंगे क्या, Hypertext. तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि Hypertext क्या होता है। अब बात करते हैं यहाँ पे मार्कअप की, कि मार्कअप का मीनिंग क्या होता है। तो ये जो है एक तरीके की लैंग्वेज होती है जो कि यूज करती है स्पेशल सिंबल्स को, जिनको कि आप बोलते हैं टैग्स। और ये टैग करते क्या है, ये मार्कअप करते हैं टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को और इंस्ट्रक्ट करते हैं ब्राउजर को कि जो टेक्स्ट डिस्प्ले होंगे वो किस तरीके से डिस्प्ले होंगे, मतलब how to display text. ये इस तरीके से स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं कि किस तरीके से जो टेक्स्ट है आपके वेब पेज पे वो वेब ब्राउजर में डिस्प्ले होंगे। तो जो मार्कअप लैंग्वेजेस होती हैं वो करती क्या है, वो एक तरीके से क्लासीफाई करती हैं डॉक्यूमेंट के पार्ट्स को कि कौन सा पार्ट जो है डॉक्यूमेंट का वो आपका टाइटल है, कौन सा पार्ट डॉक्यूमेंट का जो है वो हेडिंग है, या कौन सा पार्ट जो है डॉक्यूमेंट का वो सब हेडिंग है। तो इस तरीके से जो मार्कअप लैंग्वेज होती है वो डॉक्यूमेंट के डिफरेंट पार्ट को क्लासीफाई करती हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोगों को HTML की थोड़ी बहुत भी नॉलेज होगी तो आप लोग समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे HTML, title, body, ये सब क्या है, ये टैग्स हैं और ये डिफाइन करेंगे डॉक्यूमेंट के स्ट्रक्चर को कि किस तरीके से जो डॉक्यूमेंट है उसका डेटा डिस्प्ले होगा वेब ब्राउजर में। जैसे कि यहाँ पे टाइटल टैग के अंदर टाइटल लिख दिया है तो ये बताया गया कि ये जो है डॉक्यूमेंट का टाइटल है। इसी तरीके से बॉडी के अंदर जो भी चीज़ आप लिखेंगे वो आपके ब्राउजर में डिस्प्ले होती है। तो ये बताता है कि जो बॉडी वाला पार्ट है वो आपको ब्राउजर में डिस्प्ले करना है, मतलब कि जो भी टेक्स्ट यहाँ पे लिखे जाएंगे वो ब्राउजर में आपके डिस्प्ले हो जाएंगे। तो इस तरीके से जो मार्कअप लैंग्वेज होती हैं वो आपके डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर डिफाइन करती हैं, बताती हैं कि किस तरीके से जो डॉक्यूमेंट है वो आपका वेब ब्राउजर में डिस्प्ले होगा। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को मार्कअप का मीनिंग भी समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं HTML की थोड़ी सी हिस्ट्री को कि HTML जो है किस तरीके से ये बन के आया, किस तरीके से जो है इसको क्रिएट किया गया है। तो HTML की जर्नी की अगर हम बात करें तो ये स्टार्ट हुई थी 1980 में विद जीएमएल। और जीएमएल की फुल फॉर्म होती है जनरल Markup लैंग्वेज। मतलब कि एटीज़ में जब इसको बनाया गया था तो उस टाइम पे इसका नाम जीएमएल था, जिसको कि जनरल Markup लैंग्वेज बोला जाता था। इसके बाद जो है 1986 में क्या हुआ, this language was modified and standardised and named SGML. मतलब कि 1986 में जो है इस लैंग्वेज को मॉडिफाई किया गया, जो आपकी सिर्फ और सिर्फ जीएमएल लैंग्वेज थी, उसके आगे एस और लगा दिया, जिसकी कि फुल फॉर्म बन गई स्टैंडर्ड जनरल Markup लैंग्वेज। तो इस तरीके से इस लैंग्वेज को मॉडिफाई करके इसको नया नाम दे दिया गया, जो कि था एसजीएमएल। और कब दिया गया, 1986 में। इसके बाद अगर हम बात करें तो 1989 में क्या हुआ, टिम बर्नर्स-ली ने क्या करा, इस लैंग्वेज को फिर से मॉडिफाई करा, मतलब कि इस लैंग्वेज को जो है रीडिजाइन करा, और फिर जो है इस लैंग्वेज का नेम उन्होंने क्या रख दिया, HTML। तो यहाँ से आप लोग कह सकते हैं कि मॉडर्न HTML की स्टार्टिंग हो गई। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद में देखिए जो स्टैंडर्ड वर्जन था HTML का वो आपका कब आया एग्जिस्टेंस में, वो आया 1995 में। और इस टाइम पे HTML का जो वर्जन था 2.0 जो है अनाउंस किया गया, मतलब कि इसको यूज़ करने के लिए 2.0 के नाम से जो है वर्जन को अनाउंस किया गया। कब किया गया, 1995 में। एक तरीके का स्टैंडर्ड वर्जन जो है वो यहाँ पे अनाउंस कर दिया गया। इसके बाद में जो है दो मेजर ऑर्गेनाइजेशन जो है इन्वॉल्व हुई HTML को डेवलप करने के लिए, जो कि थी डब्ल्यू थ्री सी, जिसकी फुल फॉर्म होती है वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम, और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन थी वर्ल्ड डब्ल्यू जी, जिसकी फुल फॉर्म होती है web hypertext application technology working group. तो ये दो ऑर्गेनाइजेशन जो है इन्वॉल्व हुई HTML को डेवलप करने के लिए। और देखिए यहाँ पे जो है आप लोग HTML5 करने ना, मतलब कि जो ऑर्गेनाइजेशन थी वो बेसिकली HTML5 को डेवलप करने के लिए इन्वॉल्व हुई थी। तो यहाँ पे HTML5 हो जाएगा, ये एस हो गया है, ये 5 रहेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो HTML5 है वो क्या है, लेटेस्ट वर्जन है HTML का। और अब जो है क्या कर सकते हैं आप, ऑडियो और वीडियो को भी वेब पेज पे ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाता है यहाँ पे HTML5 में वर्क करना। इसके अलावा जो इमेजेस हैं उनको भी बहुत ईजिली आप ऐड कर सकते हैं HTML5 में, जबकि जो पुराने वर्जन्स थे उनमें ये चीज़ पॉसिबल नहीं थी, मतलब कि कोई एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर के बिना या प्लगइन्स के बिना ये चीज़ पॉसिबल नहीं थी कि वहाँ पे आप जो है वीडियो को या फिर ऑडियो को अपने वेब पेज पे ऐड कर पाएँ। लेकिन HTML5 में जो है आपको ये फैसिलिटी मिल जाती है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को HTML की हिस्ट्री समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से जो है HTML develop हुआ है। अब यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं टूल क्या क्या यूज होते हैं HTML की कोडिंग करने के लिए। तो बेसिकली HTML की कोडिंग करने के लिए आपको दो टूल्स की रिक्वायरमेंट होती है। पहला होता है HTML Editor. कोई भी एडिटर हो सकता है आपका, मतलब कि जो एडिटर होता है इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं और सेव करते हैं अपने डॉक्यूमेंट को। और अगर हम बात करें दूसरी रिक्वायरमेंट की, तो हमें ज़रूरत पड़ती है ब्राउज़र की। जो डॉक्यूमेंट हमने क्रिएट करा है उसको व्यू करने के लिए हमें ब्राउज़र की रिक्वायरमेंट होती है। ब्राउज़र पे ही हम उसको देखते हैं कि हमारा वेब पेज किस तरीके से बना है, जो डॉक्यूमेंट हमने क्रिएट करा है वो किस तरीके से बना है। तो इन दो टूल्स की जो हमें मेनली रिक्वायरमेंट होती है HTML की कोडिंग करने के लिए। तो चलिए इन दोनों टूल्स को जो है थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। पहले बात करते हैं HTML Editor की कि HTML Editor होता क्या है। तो HTML Editor की अगर हम बात करें तो दो टाइप के एडिटर आते हैं। एक होता है WYSIWYG Editor. तो इसकी अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है what you see what you get. और इस टाइप के जो एडिटर होते हैं ये आपको ये फैसिलिटी देते हैं कि आपको जो है डॉक्यूमेंट बिल्कुल एग्जैक्टली क्रिएट करते टाइम वैसा ही दिखेगा जैसा कि जब आप उसको व्यू करेंगे तो उस टाइम पे दिखेगा। मतलब कि जैसा आपका क्रिएट करते टाइम डॉक्यूमेंट दिख रहा है तो उसी तरीके का जो है आपका व्यू करते टाइम भी डॉक्यूमेंट दिखेगा। तो इसीलिए इसको बोला जाता है what you see what you get, जो आपको दिख रहा है वही आपको आउटपुट में मिलेगा। और इस टाइप के एडिटर के एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो एडोब का ड्रीम व्यूअर होता है जिसका लोगो ये होता है, फरोला होता है जिसका लोगो आपके सामने ये रहा। इसके अलावा गूगल का वेब डिजाइनर है जिसका कि लोगो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं WYSIWYG Editor के। मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं हम दूसरे एडिटर की जो कि होता है Text Editor. Text Editor की अगर हम बात करें तो ये नॉर्मल टाइप का एडिटर होता है जहाँ पे क्या नॉर्मल टेक्स्ट को जो आप टाइप करते हैं। तो इस टाइप के एडिटर के एग्जांपल की अगर हम बात करें तो नोटपैड हो गया, वर्डपैड हो गया, ये जो एग्जांपल है Text Editor के। और ये जो आपके WYSIWYG Editor की तरह नहीं होते हैं कि यहाँ पे जो आपने डायरेक्टली लिख दिया और वैसा ही आपको वेब पेज पे दिख जाएगा। इन Text Editor को यूज करने के लिए जो आपको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए HTML की, और उसके अलावा जो HTML की कमांड्स होती हैं, उसके टैग होते हैं, उसके बारे में जो आपको प्रॉपर तरीके से जानकारी होनी चाहिए, तभी जो है आप इन Text Editor में जो है कोडिंग कर पाएंगे। तो इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो ऑटम, नोटपैड, सबलाइन टेक्स्ट, ये जो है कुछ पॉपुलर टेक्स्ट एडिटर्स हैं जिनका कि आप यूज़ कर सकते हैं HTML की कोडिंग करने के लिए। और सबसे बेस्ट जो है नोटपैड ही रहता है जो कि आपको बाय डिफॉल्ट विंडोज़ में मिल जाता है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा Text Editor क्या होता है। तो यहाँ पे जो हम आपको नोटपैड को ओपन करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने नोटपैड को ओपन कर लिया है जो कि आपको विंडोज़ में देखने को मिल जाएगा। आप सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे नोटपैड तो वहाँ पे लिख के आ जाएगा नोटपैड, उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो इस टाइप की विंडो ओपन हो जाएगी। इसके अलावा इसका एक एडवांस वर्जन आता है नोटपैड प्लस प्लस, उसको जो है आप डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बता दे रहा हूँ मैं आपको किस तरीके से उसको इंस्टॉल करते हैं, जिससे कि जो आपको आसानी हो जाए, क्योंकि अगर आप नोटपैड प्लस प्लस में कोडिंग करेंगे तो ज़्यादा आपको ईजी रहेगा। देखिए जो आपको गूगल पे ले जाना है और यहाँ पे जाकर आपको टाइप करना है डाउनलोड नोटपैड प्लस प्लस और एंटर प्रेस कर देना है। जो पहली वेबसाइट आएगी इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए नोटपैड प्लस प्लस के बहुत सारे वर्जन आ गए हैं, जो भी चाहें आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे ऊपर जो आ रहा है वो लेटेस्ट वर्जन है, तो इस पर क्लिक कर देते हैं। फिर यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड ये हो जाएगा और इस पर जो आप क्लिक करके फिर इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे जो है ओके करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, एग्री पे क्लिक करेंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे, इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से जो आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद में आप फिनिश कर देंगे। और यहाँ पे देखिए चेक आ रहा है कि अगर आप चाहते हैं कि इंस्टॉल होने के बाद में रन हो जाए तो यहाँ पे जो है आप चेक लगा कर रखेंगे और उसके बाद में फिनिश पे क्लिक कर देंगे। देखिए फिनिश पे क्लिक करता हूँ, ये ओपन होगा। तो इस तरीके का जो है इंटरफेस दिखता है नोटपैड प्लस प्लस का और इसमें जो है कोडिंग करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस करते हैं अगले टॉपिक को जो कि है Web Browsers. तो Web Browsers की अगर हम बात करें तो Web Browsers का यूज़ किया जाता है HTML के डॉक्यूमेंट को व्यू करने के लिए। मतलब जो डॉक्यूमेंट आपने बनाया है नोटपैड प्लस प्लस की हेल्प से या नोटपैड की हेल्प से, उसको व्यू करने के लिए वो कैसा दिख रहा है, तो उसको देखने के लिए हम क्या करते हैं, Web Browsers का यूज़ करते हैं। तो बहुत सारे वेब ब्राउज़र होते हैं, जैसे कि गूगल क्रोम है, एप्पल सफारी है, माइक्रोसॉफ्ट एज है, मोजिला फायरफॉक्स है, ओपेरा है, जिनके कि लोगो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरीके से किसी भी ब्राउज़र का आप यूज़ कर सकते हैं वेब पेज को देखने के लिए। जो भी आपने HTML डॉक्यूमेंट बनाया है उसको व्यू करने के लिए किसी भी ब्राउज़र का आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि Web Browsers क्या होते हैं। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से जो हम वेब पेज को क्रिएट करते हैं HTML में। तो देखिए HTML में वेब पेज को क्रिएट करने के लिए, मतलब कि जो डॉक्यूमेंट है उसको क्रिएट करने के लिए आपको जो है कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा, कुछ गाइडलाइन है उनको फॉलो करना होगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, नोटपैड को ओपन कर लेना है और उसके बाद में वहाँ पे कोड टाइप करना है और फिर जो है आपको अपनी फाइल को सेव कर देना है। पहले फाइल का नेम देंगे और उस फाइल के नेम के साथ में आपको डॉट HTML लगाना जरूरी है, क्योंकि ये जो है आपके वेब पेज की एक्सटेंशन होती है। तो इसको लगा के आप सेव कर देंगे और उसके बाद में जो है आप क्या कर सकते हैं, वेब ब्राउजर में अपने वेब पेज को देख सकते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए हमने नोटपैड को ओपन करा और वहाँ पे जो है ये कोड टाइप कर दिया, इस तरीके से कोड टाइप कर दिया और इसको सेव कर दिया पेज वन के नाम से और यहाँ पे एक्सटेंशन लगा दिया डॉट HTML. तो इस तरीके से जब आप इसको सेव कर देंगे तो आपका वेब पेज क्रिएट हो जाएगा। और ये जो है बेसिक स्ट्रक्चर होता है HTML के वेब पेज को क्रिएट करने के लिए। सबसे पहले आप लिखते हैं HTML, फिर आप लिखते हैं हेड, फिर लिखते हैं आप टाइटल, और टाइटल में आप देंगे अपने वेब पेज का टाइटल कि आपका जो वेब पेज है उसका टाइटल क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने लिख दिया माय फर्स्ट प्रोग्राम। इसके बाद टाइटल को क्लोज करते हैं, फिर हेड को क्लोज करते हैं, फिर हम स्टार्ट करते हैं बॉडी को, और बॉडी में हम लिखते हैं वो चीज़ जो हम चाहते हैं वेब पेज पर डिस्प्ले हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है this is my first HTML program. तो ये जो लिखा है तो इसका मतलब यही जो है हमारा वेब पेज पे डिस्प्ले होगा। जब हम वेब ब्राउज़र में व्यू करेंगे तो यही जो हमारे वेब पेज पे लिख के आएगा। जो भी चीज़ आप बॉडी के अंदर लिखते हैं वही चीज़ आपके वेब ब्राउज़र पे आती है। और उसके बाद में जो है बॉडी टैग को क्लोज कर देते हैं, फिर HTML टैग को क्लोज कर देते हैं। इस तरीके से जो है आपका बेसिक स्ट्रक्चर रहता है जो कि आपको याद कर लेना है। तो मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो आप वेब पेज को क्रिएट करेंगे। तो चलिए इसको मैं आपको थोड़ा सा करके दिखा देता हूँ। इस कोड को जो है मैं जल्दी से यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने कॉपी कर लिया है और अब चलते हैं नोटपैड प्लस प्लस में। तो यहाँ पे देखिए जो है मैंने नोटपैड प्लस प्लस को ओपन कर लिया है। अगर आप चाहें तो नॉर्मल जो नोटपैड है आपके कंप्यूटर में उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है उस कोड को मैं पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए कोड हमने पेस्ट कर दिया। थोड़ा सा मैं साइज बड़ा कर दे रहा हूँ जिससे कि जो आपको ये दिख सके। और इसके बाद में जो हम इसको सेव कर देते हैं, सेव में जाते हैं और इसको मैं सेव कर देता हूँ डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना देता हूँ मैं यहाँ पे और इसका नेम देता हूँ मैं class 6 और इसको ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद में जो है यहाँ पे अपने पेज को सेव कर देते हैं। तो यहाँ पे सपोज मैं इसका नेम देता हूँ फर्स्ट पेज और फिर हम लगाएंगे यहाँ पे एक्सटेंशन डॉट HTML। ये लगाने के बाद में जो आप इसको सेव कर देंगे। तो इस तरीके से जो आपका वेब पेज सेव हो गया है। अब बात करते हैं वेब पेज क्रिएट करने के बाद में उसको व्यू कैसे करेंगे। तो व्यू करने के लिए आपको क्या करना होगा, अपने वेब पेज को किसी भी वेब ब्राउजर में आप व्यू कर सकते हैं। जो भी वेब ब्राउजर है इनमें किसी में भी आप व्यू कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको व्यू करके भी दिखा देता हूँ। तो वेब पेज को व्यू करने के लिए आपको उस लोकेशन पे जाना होगा जहाँ पे आपने वेब पेज को सेव करा था। तो हमने देखिए डेस्कटॉप पे सेव करा था और डेस्कटॉप पे हमने बनाया था class6 के नाम से फोल्डर। तो उस फोल्डर के अंदर मैं आ गया हूँ और यहाँ पे देखिए हमारे पेज का नाम था फर्स्ट पेज। तो ये इस तरीके से देखिए यहाँ पे बन के आ रहा है और इसको जो है मैं किसी भी Web ब्राउजर में ओपन कर सकता हूँ। राइट क्लिक करूँगा यहाँ पे और किसी भी Web ब्राउजर में जो है मैं इसको ओपन कर सकता हूँ। देखिए आ रहा है गूगल क्रोम, इंटरनेट एक्सप्लोरर भी आ रहा है। इसके अलावा जो है डिफॉल्ट ये मेरा एज ब्राउजर में भी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही ओपन करा है यहाँ पे देखिए तो कोई भी कंटेंट डिस्प्ले नहीं हो रहा है। इसका मतलब जो कोड है उसमें कहीं मिस्टेक है, तो कोड को एक बार चेक कर लेते हैं। इस पर हम देखिए एडिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम कोड को चेक कर लेंगे। टाइटल में स्पेस है, इसको सही कर देते हैं और इसके बाद में दोबारा से इसको सेव करेंगे और जाके फिर से व्यू करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो वेब पेज हमारा ओपन हो गया है। यहाँ पे मैंने साइज बड़ा कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हैं इस पर लिख के आ रहा है this is my first page. जो बॉडी के अंदर लिखा था हमने वही यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। और देखिए जो टाइटल हमने दिया था वो टाइटल हमारा यहाँ पे आ रहा है माय फर्स्ट प्रोग्राम। तो जो भी आप टाइटल में लिखेंगे वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा किस तरीके से जो HTML के पेज को क्रिएट करके उसको Web ब्राउजर में आप व्यू कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो हम कुछ और चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि जो टैग होते हैं, जो एलिमेंट्स होते हैं और जो एट्रीब्यूट्स होते हैं वो एक्चुअली में होते क्या हैं। तो इनको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए होता क्या है, जो HTML का कोड होता है वो आपका एलिमेंट्स, टैग और एट्रीब्यूट से मिलके बना होता है, मतलब कि उसमें ये चीज़ें रहती हैं। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि टैग क्या होते हैं। तो टैग की अगर हम बात करें तो टैग क्या होते हैं, एक तरीके के बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं वेब पेज के और इनके एलिमेंट्स होते हैं जो कि डिफाइन करते हैं इन्फॉर्मेशन को। जो वेब पेज पे इन्फॉर्मेशन है वो किस तरीके से फॉर्मेट होकर डिस्प्ले होगी, किस तरीके की आएगी, ये चीज़ डिफाइन करने के लिए टैग्स होते हैं और उनके एलिमेंट्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपका पी टैग है और पी टैग का मतलब होता है पैराग्राफ टैग। तो टैग में क्या होता है, ऑन टैग होता है और एक ऑफ टैग होता है। यहाँ पर देखिए टैग को स्टार्ट किया गया है और यहाँ पर जो है टैग को क्लोज किया गया है और इनके बीच में जो टेक्स्ट है वो कहलाएंगे आपके पैराग्राफ। मतलब जो भी चीज़ आप यहाँ पर लिखेंगे वो एज अ पैराग्राफ यहाँ पर ट्रीट होगी। तो इस तरीके से टैग्स होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आप जो है क्या कर सकते हैं, नॉन टेक्स्ट आइटम्स को भी जो है इंक्लूड कर सकते हैं टैग्स में। जैसे कि इमेज हो गई, इमेज देखिए कोई टेक्स्ट नहीं होती है, और लिंक हो गए, इसके अलावा लिस्ट हो गई। तो इस तरीके की चीज़ें भी आप क्या कर सकते हैं, अपने वेब पेज पे ऐड कर सकते हैं जो कि आपकी नॉन टेक्स्ट आइटम्स होती हैं। तो जो टैग होते हैं वो आपके ब्राउजर में डिस्प्ले नहीं होते हैं, लेकिन ये बताते हैं कि जो कंटेंट है वो किस तरीके से डिस्प्ले होगा, मतलब कि जो टेक्स्ट है वो किस तरीके से डिस्प्ले होंगे, या फिर जो नॉन टेक्स्ट आइटम्स हैं जैसे कि इमेज है, लिंक है या फिर लिस्ट है, ये किस तरीके से डिस्प्ले होंगी। इन चीज़ों को डिफाइन करने के लिए टैग्स आपके HTML में होते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हर टैग के जो है स्पेसिफिक रूल होते हैं, स्पेसिफिक सिंटैक्स होता है जिसको कि आपको फॉलो करना होता है। अगर आप गलत तरीके से किसी भी टैग को डिफाइन कर देंगे तो वहाँ पे जो है आपको वो आउटपुट देखने को नहीं मिलेगा जो आप चाह रहे हैं। और इसके अलावा जो टैग्स होते हैं वो HTML में आपके केस सेंसिटिव नहीं होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो टैग हैं उनको आप स्मॉल केस में भी लिख सकते हैं और कैपिटल में भी लिख सकते हैं, जैसे चाहें वैसे लिखें, आउटपुट में कोई इफेक्ट नहीं आएगा। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए टैग का नेम आप स्मॉल केस में लिख सकते हैं या फिर कैपिटल में भी लिख सकते हैं। जो आउटपुट होगा वो आपका सेम ही आपको देखने को मिलेगा, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मुझे लग रहा है आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें जो HTML टैग होते हैं या फिर आप कहें कमांड्स होती हैं, उनको आप इंसर्ट करते हैं बिफोर टेक्स्ट, मतलब जो भी आपने टेक्स्ट लिखे हैं उनसे पहले आप लगाएंगे तो टेक्स्ट क्या होंगे, जो टैग लगाया आपने उसके हिसाब से ही जो है अपेयर होंगे आपके ब्राउजर में। तो हर टैग जो है स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन देता है और बिगिन किससे होता है, लेस देन के साइन से, और एंड होता है आपका ग्रेटर देन के साइन से। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं HTML टैग है जो कि स्टार्ट हुआ है लेस देन के साइन से और एंड हुआ है ग्रेटर देन के साइन से। तो इस तरीके से जो है लेस देन और ग्रेटर देन के साइन में जो है आपके टैग्स रहते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा कि टैग्स क्या होते हैं और ये किस तरीके से वर्क करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अगले कंपोनेंट की जो कि है एलिमेंट्स। अब एलिमेंट्स देखिए क्या होते हैं, तो एलिमेंट की अगर हम बात करें तो element is a set of an on tag and off tag, मतलब कि जो एलिमेंट्स होते हैं वो आपके ऑन टैग और ऑफ टैग के ही सेट होते हैं। और इनकी जो है मेनली टू कैटेगरीज होती हैं, पहली है कंटेनर एलिमेंट्स और दूसरे होते हैं एम्प्टी एलिमेंट्स। देखिए एलिमेंट्स और टैग लगभग सिमिलर चीज़ें होती हैं, थोड़ा सा डिफरेंस होता है, इनको जो है टैग के अंदर यूज किया जाता है। जैसे कि हेड टैग के अंदर हमने टाइटल लिखा तो टाइटल यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक तरीके का एलिमेंट हो जाएगा। मतलब कि कोई ऐसा टैग है जो स्टार्ट हो रहा है और उसके अंदर आप कुछ लिख रहे हैं, फिर उस टैग को क्लोज कर रहे हैं, तो ऐसे केस में जो बीच में आपने टैग लगाए हैं वो आपके कहलाएंगे एलिमेंट्स। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दो टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, कंटेनर और एम्प्टी। तो दोनों को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। पहले बात करते हैं कंटेनर एलिमेंट्स की। तो कंटेनर एलिमेंट की अगर हम बात करें तो ये ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिसमें कि ऑन और ऑफ टैग आपके रहते हैं, मतलब कि इनको ऑन भी किया जाता है और इनको ऑफ भी किया जाता है। तो ऐसे जो एलिमेंट्स होंगे उनको बोला जाएगा कंटेनर एलिमेंट या फिर कंटेनर टैग। टैग भी देखिए कहीं लिखा हो तो इस चीज़ से आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि अगर हम बात करें बी टैग, तो बी टैग को आप स्टार्ट भी करते हैं और इसको क्लोज भी करते हैं। इसके अलावा एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कौन-कौन से यहाँ पे कंटेनर टैग हो जाएंगे। HTML आपका कंटेनर टैग है क्योंकि इसको स्टार्ट किया गया है और यहाँ पे देखिए क्लोज भी किया गया है। बॉडी टैग देखिए यहाँ पे कंटेनर है क्योंकि इसको स्टार्ट किया गया है और इसको क्लोज भी किया गया है। इसी तरीके से यहाँ पे देखिए बी टैग है, इसको स्टार्ट किया गया है और इसको क्लोज भी किया गया है। हेड भी कंटेनर है क्योंकि इसको स्टार्ट किया गया है और इसको क्लोज किया गया है। टाइटल भी कैसा है, कंटेनर टैग है क्योंकि इसको स्टार्ट किया गया है और इसको क्लोज किया गया है। तो जो भी ऐसे टैग होते हैं जिनको स्टार्ट भी किया जाता है और क्लोज भी किया जाता है उनको बोला जाता है कंटेनर टैग। और कोई भी ऐसा एलिमेंट है जिसको कि आप स्टार्ट कर रहे हैं और क्लोज भी कर रहे हैं तो उसको बोलेंगे आप कंटेनर एलिमेंट। एलिमेंट का देखिए डिफरेंस अगर आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ पे समझा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर ये बी टैग को यूज़ करा है तो यहाँ पे जो टैग है इसको बोलेंगे आप एलिमेंट, क्योंकि यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग बॉडी टैग और क्लोजिंग बॉडी टैग के अंदर जो बी है उसको यूज़ किया जा रहा है। तो जब भी इस तरीके से कोई टैग यूज होता है तो उसको आप कह सकते हैं एलिमेंट। मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा। और देखिए जो बी टैग होता है इसका काम होता है टेक्स्ट को बोल्ड करने का। देखिए यहाँ पे बी लिख दिया है तो जो टेक्स्ट आएंगे वो थोड़े से बोल्ड होके आएंगे। अब बात करते हैं नॉन कंटेनर एलिमेंट्स की। इनको एम्प्टी एलिमेंट भी बोला जाता है। नॉन कंटेनर बोला जाए या फिर एम्प्टी बोला जाए, बात एक ही है, दोनों एक ही चीज़ के नाम हैं। तो चलिए बात करते हैं एम्प्टी एलिमेंट कैसे एलिमेंट होते हैं। तो ये ऐसे एलिमेंट होते हैं जिनके के पास में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ ऑन टैग होता है और कोई भी इनके पास में ऑफ टैग नहीं होता है, मतलब कि इनको क्लोज करने की ज़रूरत नहीं होती है। और ऐसे एलिमेंट जो होते हैं वो कोई भी डेटा अपने पास में इनक्लोज करके नहीं रखते हैं, मतलब कि इन एलिमेंट के पास में कोई डेटा नहीं होता, इनमें आप कुछ डेटा को डिफाइन नहीं कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ जो है किसी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए बने हुए होते हैं। जैसे कि एक बी आर टैग होता है, तो ये क्या है, एक तरीके का एम्प्टी एलिमेंट है, इसको क्लोज करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो इस टैग का काम क्या होता है बी आर का, ये लाइन को ब्रेक कर देता है। यहाँ पे देखिए जैसे आपने लिखा है this is my first page, और यहाँ पे देखिए बीच में लगा दिया है बी आर, तो ये क्या करेगा, जहाँ पे आपने बी आर लगाया यहीं से लाइन को ब्रेक कर देगा, मतलब कि जो आगे का कॉन्टेंट होगा उसको नेक्स्ट लाइन में ले जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आउटपुट में फर्स्ट तक तक जो है क्या आ रहा है, फर्स्ट लाइन में आ रहा है, और उसके बाद में जो है नेक्स्ट लाइन में आ रहा है। तो बी आर टैग का काम ये होता है। देखिए यहाँ पर कोई कंटेंट नहीं है इसके पास में, लेकिन इसने क्या करा, एक फंक्शन परफॉर्म करा। तो एम्प्टी एलिमेंट का काम यही होता है, ये कोई ना कोई फंक्शन परफॉर्म करते हैं। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे एट्रीब्यूट्स को। तो एट्रीब्यूट क्या होते हैं, ये जो है एक तरीके की प्रॉपर्टी होते हैं जो क्या करते हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन देते हैं HTML एलिमेंट्स को। एलिमेंट्स बोलिए या फिर टैग बोलिए, इनको जो है क्या करते हैं, एडिशनल इन्फॉर्मेशन देते हैं। एक तरीके की ये क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है। तो बेसिकली ये करते क्या है, ये इन्हेंस करते हैं फंक्शनैलिटी ऑफ टैग, मतलब कि जो टैग होते हैं उनकी फंक्शनैलिटी को जो है इन्हेंस करते हैं, और जो एट्रीब्यूट होते हैं वो हमेशा ओपनिंग टैग में जो है स्पेसिफाई किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एच आर टैग में जो है यहाँ पे एट्रीब्यूट लगाया है विड्थ, तो ये बता रहा है कि एच आर जो टैग है इसकी जो विड्थ है उसको आप क्या कर दो, 60% पे कर दो। तो इस तरीके से जो विड्थ है वो यहाँ पे क्या है, एट्रीब्यूट है। इसके अलावा मान लीजिए कोई ऐसा टैग होता जिसको कि क्लोज भी किया जाता है, तो उस केस में हम जो है स्टार्टिंग वाले, मतलब कि जो ओपनिंग टैग होता है वहाँ पे जो है एट्रीब्यूट को डिफाइन करते। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को इतनी चीज़ क्लियर हो रही होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एट्रीब्यूट जो होते हैं वो दो पार्ट से कंसिस्ट किए हुए होते हैं, जिसमें कि पहला पार्ट होता है नेम और दूसरा पार्ट होता है वैल्यू। नेम जो है बेसिकली प्रॉपर्टी का नेम होता है, और उसके बाद में जो आप सेट करते हैं उसकी वैल्यू, मतलब कि कोई भी वैल्यू जो आप एट्रीब्यूट के लिए दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया, ये जो है आपका एट्रीब्यूट है, तो ये एट्रीब्यूट का क्या है, नेम है। विड्थ जो है वो एट्रीब्यूट का नेम है, और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 60%, तो ये क्या है, इसकी वैल्यू है। तो इस तरीके से दो पार्ट होते हैं, नेम एंड वैल्यू। और एट्रीब्यूट की जो वैल्यू होती है वो किसमें इनक्लोज होती है, वो आपकी जो है कोटेशन मार्क के अंदर रहती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने कोटेशन मार्क के अंदर ये वैल्यू डाल रखी है। बहुत सारी वैल्यू ऐसी भी होती हैं जिनको कि आप कोटेशन मार्क में नहीं देंगे तब भी वो आपकी वर्क कर जाती हैं, लेकिन रिकमेंड ये किया जाता है जो वैल्यू है उसको कोटेशन मार्क के अंदर ही डालें। इसके अलावा आप जो है एक से ज़्यादा एट्रीब्यूट को भी जो है एक टैग के अंदर स्पेसिफाई कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ चुका होगा कि एट्रीब्यूट क्या होते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे रूल्स को कि किस तरीके से जो भी कोड आप लिखते हैं HTML का उसके रूल्स क्या होते हैं। तो कुछ रूल्स हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। पहले रूल की अगर हम बात करें तो जो टैग और एट्रीब्यूट होते हैं वो आपके केस सेंसिटिव नहीं होते हैं। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। जैसे कि मान लीजिए आप हेड जो है इस तरीके से भी लिख सकते हैं और हेड जो है आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, दोनों का सेम ही मीनिंग है। आप चाहे कैपिटल में लिखिए चाहे स्मॉल में लिखिए, बात एक ही है। लेकिन फिर भी ये रिकमेंड किया जाता है कि अगर आप जो है कोड को लोअर केस में लिखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है वहाँ पे लोअर केस में ही जो है कोड को ज़्यादातर लिखा जाता है। तो इसलिए यहाँ पे भी रिकमेंड किया जाता है कि आप जो है कोड को लोअर केस में लिखें। अगर आप कैपिटल में लिख देंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका कोड जो है चल जाएगा। दूसरे रूल की अगर हम बात करें तो दूसरा रूल जो है वो ये कहता है कंटेनर टैग जो होते हैं वो हमेशा क्या होने चाहिए, क्लोज होने चाहिए। मतलब कि ऐसे टैग जिनको कि स्टार्ट भी किया जाता है और जिनको क्लोज भी किया जाता है, तो उनको आपको जो है हमेशा क्लोज करना होता है। अगर आप क्लोज नहीं करेंगे, मतलब कि कोई कंटेनर टैग अनक्लोज रह गया, तो फिर जो आपको अनडिजायर्ड रिजल्ट देखने को मिलेगा, मतलब कि जो आप रिजल्ट चाहते हैं वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए जो भी कंटेनर टैग है उसको आपको क्लोज करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टाइटल टैग है, तो टाइटल टैग कैसा टैग है, कंटेनर टैग है, इसको क्लोज भी करना पड़ता है। तो इसी तरीके से जो भी ऐसे टैग होते हैं जिनको स्टार्ट भी किया जाता है और क्लोज भी किया जाता है, उन टैग को जो है आपको क्लोज करना मस्ट होता है। इसके अलावा थर्ड रूल की अगर हम बात करें तो थर्ड रूल ये कहता है कि जो भी वैल्यू आप एट्रीब्यूट को देते हैं वो आपके इनक्लोज होने चाहिए कोटेशन मार्क के अंदर। और ये चीज़ आपको स्पेशली उस केस में ध्यान रखनी है जहाँ पे कि वैल्यू के बीच में स्पेस है, मतलब कि कोई ऐसी वैल्यू दे रहे हैं जहाँ पे कि बीच में स्पेस आ रहा है, तो फिर जो आपको वो वैल्यू डबल कोट में देनी ही पड़ेगी। बाकी वैल्यू जो है मान लीजिए ऐसी है जिसमें कि स्पेस नहीं है, तो वो जो है आपकी कोटेशन मार्क के बिना भी काम कर जाएंगी। लेकिन अगर कोई ऐसी वैल्यू है जिसमें कि स्पेस है तो फिर जो आपको वो कोटेशन मार्क के अंदर ही देनी पड़ेगी। नेक्स्ट रूल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला गया है कि एट्रीब्यूट की वैल्यू जो है वो आपकी कैसी हो सकती है, केस सेंसिटिव हो सकती है। देखिए मैंने आपको बताया HTML के जो टैग होते हैं वो केस सेंसिटिव नहीं होते हैं, लेकिन जो एट्रीब्यूट की वैल्यू है वो आपकी केस सेंसिटिव हो सकती है। नेक्स्ट रूल की अगर हम बात करें तो जब भी आपके टैग्स जो है एम्बेडेड होते हैं, एम्बेडेड का मतलब है एक टैग के अंदर दूसरा टैग अगर आपने लगा दिया है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना होता है, पहले जो है आपको जो अंदर वाला टैग है उसको आपको क्लोज करना पड़ेगा बाहर वाले टैग को क्लोज करने से पहले। मतलब कि जो इनर टैग है उसको आप पहले क्लोज करेंगे, फिर जो है आप बाहर वाले टैग को क्लोज करेंगे। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जो आउटपुट आप चाह रहे हैं हो सकता है वो आपको देखने को ना मिले। जैसे कि यहाँ पे जो है इसको आप एग्जाम्पल से समझिए, मैंने यहाँ पे क्या करा है, पैराग्राफ टैग को स्टार्ट करा है और जो है उसके बाद में इसके अंदर बी टैग को यूज करा है जो कि टेक्स्ट को बोल्ड करता है। अब जो है अगर आप पैराग्राफ टैग को पहले क्लोज कर देते हैं और जो बी टैग है उसको बाद में क्लोज करते हैं तो ये आपका इनकरेक्ट तरीका है। मतलब कि जो टैग अंदर आया है पहले आपको उसको क्लोज करना है। मतलब कि सही तरीके की अगर हम बात करें तो आपका इस तरीके से रहेगा, पहले आप बी टैग को क्लोज करेंगे फिर जो है पैराग्राफ टैग को क्लोज करेंगे। तो ये आपका करेक्ट तरीका है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब डिस्कस कर लेते हैं अगले रूल को। तो नेक्स्ट रूल की अगर हम बात करें तो जो टैग के नेम होते हैं उनके बीच में आपका स्पेस नहीं हो सकता। जैसे कि बॉडी टैग है, इसको अगर आप इस तरीके से स्पेस देके लिखेंगे बॉडी, तो ये आपका इनकरेक्ट माना जाएगा, मतलब कि ये गलत होगा और फिर जो आपका कोड भी एग्जीक्यूट नहीं होगा, मतलब कि जो आउटपुट आपको चाहिए वो नहीं मिलेगा, वहाँ पे जो आपको एरर भी देखने को मिल सकता है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को ये रूल भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट रूल की अगर हम बात करें तो जो टैग के लेस देन और ग्रेटर देन के साइन होते हैं इनके बीच में भी स्पेस अलाउ नहीं होता है। अगर आपने इनके बीच में भी स्पेस दे दिया तो वहाँ पे भी जो है फिर आपको एरर देखने को मिल सकता है। तो यही जो है आपके कुछ मेन मेन रूल्स थे, मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गए होंगे।
अब यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं HTML डॉक्यूमेंट के स्ट्रक्चर को। तो स्ट्रक्चर को जो है मैं आपको ऑलरेडी समझा ही चुका हूँ। इस तरीके से जो है HTML डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर रहता है, जिसको कि यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए HTML डॉक्यूमेंट के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, इसमें दो सेक्शंस होते हैं, जिसमें कि पहला होता है हेड सेक्शन और दूसरा होता है बॉडी सेक्शन, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हेड सेक्शन है और नीचे बॉडी सेक्शन है। तो इस तरीके से दोनों सेक्शन की अगर हम बात करें तो जो हेड सेक्शन होता है इसमें आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन रहती है किसके बारे में, डॉक्यूमेंट के बारे में। जैसे कि ये कंटेन करके रखता है टाइटल टैग, जो कि बताता है कि आपके डॉक्यूमेंट का टाइटल क्या है। वेब ब्राउजर में जो भी आपका टाइटल होगा वो डिस्प्ले हो जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट का ये टाइटल है। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल टैग लगा हुआ है, तो यहाँ पे लिखा है माय फर्स्ट प्रोग्राम, तो ये जो है आपको ब्राउजर में देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए टाइटल टैग में स्पेस है, तो इस स्पेस को आप लोग हटा देंगे। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि हेड सेक्शन में क्या रहता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें बॉडी सेक्शन की, तो बॉडी सेक्शन में क्या रहता है, टेक्स्ट रहते हैं जो कि आपके वेब ब्राउजर पर डिस्प्ले होते हैं। मतलब जो भी वेब पेज आपने बनाया है उस वेब पेज पे जो भी आप चाहते हैं कि डिस्प्ले हो, वो सारे के सारे टेक्स्ट कहाँ रहते हैं, आपके रहते हैं बॉडी सेक्शन में। और इसके अलावा जो भी टैग्स होते हैं, एट्रीब्यूट्स होते हैं, वो सारे आपके कहाँ रहते हैं, बॉडी टैग के अंदर ही रहते हैं। मतलब कि जो टेक्स्ट होंगे उनसे रिलेटेड जो भी टैग होंगे, जो भी एट्रीब्यूट होंगे, वो सब आपके बॉडी सेक्शन के अंदर रहते हैं कि किस तरीके से कोई ग्राफिक डिस्प्ले होगा, कोई टेक्स्ट डिस्प्ले होगा, या जो भी चीज़ें आपको डिस्प्ले करानी है वो सारी की सारी आपकी बॉडी सेक्शन में रहती है। इसके अलावा जो टेक्स्ट होते हैं उनके फॉर्मेटिंग से रिलेटेड जो भी आपके टैग होते हैं या जो वो आपके एलिमेंट होते हैं बॉडी सेक्शन के अंदर ही रहते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि हेड सेक्शन और बॉडी सेक्शन में क्या क्या चीज़ें रहती हैं। अब जो यहाँ पे थोड़ा सा जो टैग है उनको डिस्कस कर लेते हैं, मतलब जो स्ट्रक्चर है हमारा उसमें जो जो टैग होते हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। पहला टैग होता है यहाँ पे HTML। तो डॉक्यूमेंट की स्टार्टिंग करने से पहले सबसे पहले आप HTML टैग को लिखते हैं और डॉक्यूमेंट को एंड करने से पहले जो है आप HTML टैग को एंड कर देते हैं। इन दोनों टैग के बीच में ही जो है सारे के सारे टैग आपके रहते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं HTML को स्टार्ट करा है और लास्ट में जो है HTML को क्लोज कर दिया है। तो इन दोनों के बीच में ही जो है बाकी सारे टैग आपके यहाँ पे लगे हुए हैं। तो इस तरीके से टैग होता है जो कि बताता है कि आपका ये HTML डॉक्यूमेंट है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हेड टैग रहता है। हेड में मैंने आपको बता ही दिया कि आपका ये डॉक्यूमेंट का हेडर होता है जो कि HTML टैग के नीचे रहता है और ये कंटेन करके रखता है आपके वेब पेज के बारे में इनपुट एंड इन्फॉर्मेशन को। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको दिखाई नहीं देती है क्योंकि ये क्या करता है, एक तरीके से हेड को क्रिएट करता है। तो जो हेड टैग होता है इसके अंदर कोई भी टेक्स्ट आपके नहीं रहते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं HTML है, उसके बाद में हेड आ गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसके बाद में रहता है टाइटल टैग। और टाइटल टैग का काम क्या होता है मैं बता ही चुका हूँ। ये आपका जो है हेड टैग के बीच में रहता है, मतलब कि स्टार्टिंग हेड टैग और क्लोजिंग हेड टैग के बीच में रहता है। और इसमें आप डिफाइन करते हैं डॉक्यूमेंट के टाइटल को। जो भी आप चाहते हैं कि आपके टाइटल बार में डिस्प्ले हो, मतलब कि जो ब्राउजर है उसकी टाइटल बार पर डिस्प्ले हो, तो वो आप टाइटल यहाँ पे दे देंगे। तो वेब पेज का जो टाइटल होता है वो आपका शॉर्ट होना चाहिए, लेस देन 64 करेक्टर्स जो है वो आपका टाइटल होना चाहिए।
जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने टाइटल दे रखा है my first program. Next tag की अगर हम बात करें तो आपका रहता है बॉडी टैग, और इसको मैं बता ही चुका हूँ। बॉडी टैग जो है वो कंटेन करके रखता है जो भी कंटेंट होता है आपके डॉक्यूमेंट का, जो भी आप चाहते हैं वेब पेज पे डिस्प्ले कराना, वो सारा का सारा आपका जो है बॉडी टैग के अंदर रहता है। और इसके अलावा बॉडी टैग जो है नंबर ऑफ फॉर्मेटिंग एलिमेंट्स को भी यूज करता है, जैसे कि इमेज वगैरह है, हेडिंग्स हैं, लिस्ट है या Hypertext लिंक वगैरह है, ये सारी चीज़ें भी जो है ये यूज़ करता है, जिससे कि जो वेब पेज है उसको इन्हेंस किया जा सके। मतलब कि वेब पेज को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए बॉडी टैग जो है इन सब चीज़ों का यूज़ करता है। तो ये जो था हमारा बेसिक स्ट्रक्चर था जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि जो बॉडी टैग हमारा उसके साथ में कौन-कौन से एलिमेंट्स यूज़ होते हैं, तो उन एलिमेंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो एलिमेंट की अगर हम बात करें तो दो तरीके के एलिमेंट होते हैं। पहले होते हैं ब्लॉक लेवल एलिमेंट्स। तो ब्लॉक लेवल जो एलिमेंट्स होते हैं ये जो भी अवेलेबल विड्थ होती है उस पूरी विड्थ को ले लेते हैं और बाय डिफॉल्ट जो है ये बिगिन होते हैं न्यू लाइन से। इनके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो जैसे कि पैराग्राफ टैग है, हेडिंग टैग है या फिर आपका एच आर टैग है, ये सारे जो है एग्जाम्पल हैं ब्लॉक लेवल एलिमेंट्स के। देखिए यहाँ पे जो है इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल से क्लियर करता हूँ। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे इस कोड में जो है मैंने एच आर एच आर दो बार लगाया है, तो यहाँ पे क्या होगा, एच आर टैग का काम होता है देखिए लाइन को ड्रॉ करना। तो ये क्या करेगा, देखिए पेज पेज पे लाइन ड्रॉ कर देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पहले ये वाली लाइन आ रही है, फिर हमने एच आर लगाया तो यहाँ पे देखिए लाइन आ रही है, दोबारा से एच आर लगाया तो यहाँ पे दूसरी लाइन आ रही है। तो यहाँ पे एच आर टैग करके आ रहा है, जो भी अवेलेबल स्पेस है वो क्या हो रहा है यहाँ पे पूरा का पूरा कंज्यूम हो जा रहा है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे इतने बीच में लाइन आ जाए और उसके बाद में जो आप आगे कुछ और कर सकें, तो ऐसा नहीं होता है यहाँ पे। अगर मान लीजिए इसकी विड्थ आप कम भी कर देंगे तब भी जो आप इसके आगे कोई और चीज़ यहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो इस तरीके से ये जो एलिमेंट होते हैं वो जो भी अवेलेबल स्पेस होता है उस पूरे स्पेस को ले लेते हैं और हमेशा न्यू लाइन से स्टार्ट होते हैं। देखिए पहले बार ऐसा लगाया तो ये लाइन आई है और दूसरी बार ऐसा लगाया तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट लाइन में ये आया है, मतलब कि दूसरी लाइन यहाँ पे आ गई है। तो हमेशा क्या होता है ये न्यू लाइन से बिगिन होते हैं। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं दूसरे टाइप के एलिमेंट्स की जो कि होते हैं टेक्स्ट लेवल एलिमेंट। और इनकी अगर हम बात करें तो इनका यूज किया जाता है टेक्स्ट को मार्कअप करने के लिए, और ये जो है आपके न्यू लाइन से स्टार्ट नहीं होते हैं और साथ ही जो है आपका उतना ही स्पेस लेते हैं, मतलब कि उतनी ही विड्थ लेते हैं वेब पेज पे जितनी कि इनके लिए नेसेसरी होती है। तो इनके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो बी टैग है जिसको कि बोल्ड टैग बोलते हैं, आई टैग है जिसको कि इटैलिक टैग बोलते हैं, या बी आर टैग है जिसको कि हम ब्रेक रूल टैग बोलते हैं। तो यहाँ पे जो है इसको और क्लियरली एग्जाम्पल की हेल्प समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे कोड लिखा है, तो इस कोड में देखिए यहाँ पे बी टैग को लगाया है और इसके बाद में देखिए यहाँ पे जो है बी टैग को क्लोज कर दिया है। तो बी टैग करता क्या है, टेक्स्ट को बोल्ड कर देता है। तो यहाँ पे होगा क्या, इतना पार्ट ही जो है आपका बोल्ड होगा, बाकी का पार्ट बोल्ड नहीं होगा। इसके बाद में देखिए दोबारा से यहाँ पे बी टैग को स्टार्ट करा है और फिर जो है यहाँ पे बी टैग को क्लोज कर दिया है। तो मतलब कि ये वाला पार्ट भी जो है आपका बोल्ड हो जाएगा और ये जो पार्ट है ये आपका बोल्ड नहीं होगा। तो जितने एरिया पे आप इसको अप्लाई करेंगे उतने पे ही अप्लाई होगा, पूरे के पूरे एरिया पे अप्लाई नहीं होगा। और ऐसा नहीं है कि नेक्स्ट लाइन से ये बिगिन हो, तो नेक्स्ट लाइन से ये बिगिन नहीं होता है। जब इस कोड को आप चलाएंगे तो आपको जो है कुछ इस तरीके का आउटपुट देखने को मिलेगा।
जहाँ जहाँ पे आपने जो है बी टैग को लगाया वहाँ पे बोल्ड हो जाएगा, बाकी एरिया को ये बोल्ड नहीं करेगा। तो इस टाइप के जो भी एलिमेंट होते हैं उनको टेक्स्ट लेवल एलिमेंट बोला जाता है। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब जो हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टैग को डिस्कस करने वाले हैं कि HTML में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टैग होते हैं, तो उन टैग्स को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हेडिंग टैग को। तो हेडिंग टैग जो होता है HTML में, इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट हेडिंग लेवल्स को डिफाइन कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। बेसिकली इनका यूज़ किया जाता है टेक्स्ट को एम्फसाइज करने के लिए। तो HTML में टोटल सिक्स हेडिंग्स होती हैं जो कि आपकी एच वन से लेके एच सिक्स तक होती हैं। और जो एच वन है ये क्या होती है, लार्जेस्ट हेडिंग होती है, मतलब कि इसका साइज जो है सबसे लार्जेस्ट होता है और इसको मेनली यूज किया जाता है मेन हेडिंग को डिफाइन करने के लिए। मान लीजिए कोई वेब पेज आप बना रहे हैं तो उसमें कोई मेन हेडिंग है, तो उसको डिफाइन करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, एच वन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोअर लेवल्स होती हैं उनका यूज किया जाता है सब हेडिंग्स को डिफाइन करने के लिए, या फिर जो लेस इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है उनको डिफाइन करने के लिए हम सब हेडिंग्स का यूज़ करते हैं। जो हेडिंग्स के लोअर लेवल होते हैं उनका यूज़ करते हैं। जैसे कि मान लीजिए जो आपको इस तरीके से हेडिंग डिस्प्ले करानी है अपने वेब पेज पे, मतलब कि पहले जो आपको बड़ी हेडिंग चाहिए, फिर उससे छोटे चाहिए, फिर उससे छोटे चाहिए, इस तरीके से कुछ आपको हेडिंग डिस्प्ले करानी है अपने वेब पेज पे। तो आप क्या करेंगे, पहले वाले हेडिंग का जो है लेवल वन कर देंगे, दूसरे वाले का लेवल टू कर देंगे, फिर थ्री कर देंगे, फिर फोर कर देंगे, फिर फाइव, फिर सिक्स। तो सिक्स वाला जो लेवल होगा वो सबसे स्मॉलेस्ट होगा और जो फर्स्ट वाला लेवल है वो आपका सबसे लार्जेस्ट होगा। तो इस काम को करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कोड को कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं। देखिए एच वन में लिख देंगे आप अपनी लार्जेस्ट वाली हेडिंग, उसके बाद में एच टू लगाएंगे तो ये एच वन से स्मॉल आएगा, फिर एच थ्री लगाएंगे तो ये जो है एच टू से भी स्मॉल आएगा, फिर एच फोर लगाएंगे तो ये जो है आपका एच थ्री से भी स्मॉल आएगा, एच फाइव लगाएंगे तो ये एच फोर से स्मॉल आएगा और एच सिक्स लगाएंगे तो ये एच फाइव से भी स्मॉल आएगा। तो इस तरीके से जो आप हेडिंग्स को डिफाइन कर सकते हैं। देखिए जो इसको मैं आपको चला के भी दिखा देता हूँ। इसको जो है मैं जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ, ये मैंने कॉपी कर लिया है। चलते हैं नोटपैड प्लस प्लस में, देखिए यहाँ पे करते हैं, उस कोड को जो है मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, इसको जो है कंट्रोल एस से सेव कर देता हूँ और अब चलते हैं वेब पेज पे। तो यहाँ पे देखिए फोल्डर के अंदर आ गया हूँ, इस पेज को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं हेडिंग के जो लेवल हैं वो उस तरीके से डिफाइन हो गए हैं। ये देखिए हमने एच वन के अंदर लिखा था तो ये जो है सबसे लार्जेस्ट आ रहा है और जो हमने एच सिक्स के अंदर लिखा था वो सबसे स्मॉल आ रहा है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को हेडिंग के लेवल समझ में आ गए होंगे कि हेडिंग के लेवल जो है आप किस तरीके से अपने वेब पेज पर डिफाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगले टैग की। तो नेक्स्ट टैग की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट टैग है पैराग्राफ टैग। इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, पैराग्राफ को डिस्प्ले करा सकते हैं। मतलब कि कोई भी लॉन्ग पीस ऑफ टेक्स्ट है जिसको कि आप जो है पैराग्राफ की फॉर्म में डिस्प्ले कराना चाहते हैं वेब पेज पे, तो आप कर सकते हैं पैराग्राफ टैग की हेल्प से। तो पैराग्राफ टैग को जो है रिप्रेजेंट किया जाता है पी से। ये जो है जो भी ब्लॉक ऑफ टेक्स्ट देंगे इसके अंदर उनको क्या कर देगा, एज अ पैराग्राफ जो है डिफाइन कर देगा। और उसके बाद में जो है आप पैराग्राफ टैग को क्लोज करते हैं। मतलब कि एक ऐसा टैग है, कंटेनर टैग है, इसको क्लोज भी आपको करना पड़ता है। मान लीजिए जो है आपको इस तरीके से वेब पेज पे इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले करानी है तो आप क्या कर सकते हैं, इसको जो है पैराग्राफ की फॉर्म में अपने कोड में डिफाइन कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, तो इस काम को करने के लिए जो आपको कोड को कुछ इस तरीके से लिखना होगा। देखिए जो भी पैराग्राफ आपको डिफाइन करना है उससे पहले पी लगाइए और उसके बाद में जहाँ पे आपको लग रहा है कि पैराग्राफ क्लोज हो गया है तो वहाँ पे एंड में जाके आप क्या कर देंगे, पैराग्राफ टैग को क्लोज कर देंगे। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे दूसरा पैराग्राफ डिफाइन करने के लिए पी टैग लगाया है और यहाँ पे जो है इसको भी क्लोज कर दिया है। तो इस तरीके से क्या होगा, दो पैराग्राफ जो है आपके डिफाइन हो जाएंगे आपके वेब पेज पे। देखिए इसको भी जो है मैं जल्दी से आपको चला के दिखा देता हूँ। इसको जो है मैं कॉपी कर लेता हूँ, ये कॉपी हो गया है। चलते हैं नोटपैड प्लस प्लस में। तो देखिए यहाँ पे जो है मैं पेस्ट कर देता हूँ, ये मैंने पेस्ट कर दिया है। अब जो है वेब पेज को ओपन कर लेते हैं। ये रहा हमारा वेब पेज। यहाँ पे जो है मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से दो पैराग्राफ जो है वो यहाँ पर डिफाइन हो गए हैं। तो I hope आप लोगों को पी टैग क्लियर हो गया होगा, मतलब कि जो पैराग्राफ टैग है वो आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं अगले टैग की। तो अगले टैग की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट टैग है लाइन ब्रेक टैग। और लाइन ब्रेक की अगर हम बात करें तो इसको रिप्रेजेंट किया जाता है बी आर टैग से। तो लाइन ब्रेक जो एलिमेंट होता है ये क्या करता है, स्प्लिट करता है लाइन को, मतलब कि न्यू लाइन में जो है टेक्स्ट को लेके जाता है। एक तरीके से ये जो है आपका एंटर की की तरह वर्क करता है, जैसे कि एंटर की जो है आपकी कीबोर्ड में वर्क करती है तो उसी तरीके से जो है आपका लाइन ब्रेक भी वर्क करता है। जहाँ से भी जो है आपको टेक्स्ट को नेक्स्ट लाइन में लेके जाना है वहाँ पे आप जो है बी आर टैग लगा सकते हैं। तो क्या होगा, जो भी टेक्स्ट होंगे उसके आगे से वो क्या होंगे, नेक्स्ट लाइन में चले जाएंगे। तो इस एलिमेंट को जो है बी आर टैग से रिप्रेजेंट करते हैं और इसके लिए जो है कोई भी एंड टैग नहीं होता है, मतलब कि इसको क्लोज करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इस वाली लाइन में जो है मैंने यहाँ पे बी आर टैग को लगाया है। तो यहाँ पे जो लाइन है लिखा हुआ आ रहा है दिस इज माई फर्स्ट, तो इसके बाद के जो टेक्स्ट होंगे, मतलब कि जो HTML प्रोग्राम है ये नेक्स्ट लाइन में चले जाएंगे, मतलब कि ब्रेक हो जाएंगे और न्यू लाइन में शिफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे लगा दिया है बी आर. तो क्या करेगा, इस लाइन को ब्रेक करके जो टेक्स्ट है उनको नेक्स्ट लाइन में शिफ्ट कर देगा। जैसे कि आउटपुट में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है this is my first page, और उसके बाद में देखिए जहाँ पे बी आर लगाया है उसके बाद के जो टेक्स्ट है वो न्यू लाइन में डिस्प्ले हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है लाइन ब्रेक हो चुकी है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ रहा होगा। देखिए इसको मैं आपको चला के भी दिखा देता हूँ। जल्दी से जो है इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ और मैं जो है आपको चला के दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे जो है कोड को पेस्ट कर देता हूँ मैं, और अब जो है मैं आपको वेब पेज को दिखाता हूँ। तो ये रहा हमारा वेब पेज। यहाँ पे देखिए मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं जो बी आर से पहले के टेक्स्ट हैं वो पहली लाइन में आ रहे हैं और बी आर के बाद के जो टेक्स्ट हैं वो नेक्स्ट लाइन में आ रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैं फिर से बी आर लगा दूँ तो यहाँ पे क्या होगा, HTML के बाद में जो प्रोग्राम होगा वो नेक्स्ट लाइन में आएगा, मतलब कि तीन लाइन आपको देखने को मिलेंगी। देखिए यहाँ पे जो हम आपको वेब पेज पर आउटपुट दिखाता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ मैं, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जहाँ हमने बी आर लगाया वहाँ से क्या हुआ, लाइन ब्रेक हो गई और टेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट लाइन में चले गए हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि बी आर टैग का काम क्या होता है। बात करते हैं अगले टैग की जो कि है कमेंट। अब कमेंट क्या होता है, तो देखिए जो है कई बार हो सकता है कि आपको जो है अपने लिए कोई नोट लिखना हो HTML डॉक्यूमेंट में, जो डॉक्यूमेंट आप लिख रहे हैं उसी में आप चाहते हैं कि कहीं पे कोई नोट डाल दें जो कि आपका ब्राउजर पर डिस्प्ले ना हो, लेकिन वो आपका कोड में रहे, जिसको कि जो है आप अपनी नॉलेज के लिए यूज़ करना चाहते हैं कि आपने जो कमेंट है वो किस लिए डाला है, कि कोड जो लिखा है वो आपने किस बारे में लिखा है, या कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन जो है आप कोड में लिखना चाहते हैं जो कि आप चाहते हैं कि ब्राउजर में डिस्प्ले ना हो, सिर्फ और सिर्फ वो कहाँ रहे, आपके कोड में रहे। तो ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं, कमेंट का यूज़ कर सकते हैं।
ऐसे केसेस के लिए जो है HTML में कमेंट टैग होता है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, कमेंट को मार्क कर सकते हैं। तो किस तरीके से कमेंट लगा सकते हैं, देखिए HTML में जो है दो तरीके होते हैं कमेंट लगाने के। पहले तरीके की अगर हम बात करें तो आप इस तरीके से कमेंट मार्क कर सकते हैं। पहले लगाएंगे लेस देन का साइन, उसके बाद में जो है यहाँ पे जो एक्सक्लेमेशन मार्क होता है ये लगाएंगे, फिर जो है आप दो हाइफन के मार्क लगाएंगे और उसके बाद में जो टेक्स्ट आप चाहते हैं कमेंट करना वो टेक्स्ट लिख देंगे और फिर जो आप दो हाइफन के साइन लगाएंगे और फिर जो आप ग्रेटर देन का साइन लगा देंगे, मतलब कि जो कमेंट है उसको क्लोज कर देंगे। तो ये जो टेक्स्ट होंगे वो आपके ब्राउजर में डिस्प्ले नहीं होंगे, सिर्फ और सिर्फ आपके कोड में डिस्प्ले होंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो कमेंट टैग का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कई सारे केसेस में जो है कमेंट टैग जो है हर ब्राउजर में सपोर्ट नहीं करता है, तो आप लोग जो है कमेंट टैग को भी यूज़ करके देख सकते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे इस कोड में जो है मैंने ये वाली जो लाइन है वो देखिए कमेंट के तौर पे लगाई है, मतलब कि मैं चाहता हूँ ये लाइन जो है मेरे आउटपुट में ना आए, मतलब कि वेब पेज पर डिस्प्ले ना हो, तो इसको मैंने कमेंट कर दिया है। तो जब इस कोड को सेव करके वेब पेज को ओपन कराया तो यहाँ पे देखिए वो लाइन जो है वो डिस्प्ले नहीं हो रही है, जो यहाँ लाइन लिखी है डिस्प्ले नहीं हो रही है, सिर्फ और सिर्फ जो है वो आपकी ये वाली लाइन डिस्प्ले हो रही है। तो इस तरीके से किसी भी लाइन को, किसी भी टेक्स्ट को आप कमेंट कर सकते हैं अपने HTML डॉक्यूमेंट में। तो चलिए इसको जो हम आपको प्रैक्टिकली करके भी दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए जो मैं यहाँ पे कुछ लाइन लिख देता हूँ, जैसे कि मैं लिख देता हूँ इस तरीके से मैंने लिख दिया है। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो टेक्स्ट है वो डिस्प्ले ना हो, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो है लेस देन का साइन लगाऊंगा, उसके बाद में जो है एक्सप्लेनेशन मार्क लगाऊंगा जो कि इस तरीके से होता है। इसके बाद में दो हाइफन के साइन लगाऊंगा और इसके बाद में जो है इसको एंड कर दूंगा दो हाइफन के साइन के बाद में। इस तरीके से मैं इसको एंड कर दूंगा। तो ये जो पार्ट होगा वो मेरा कमेंट हो जाएगा और ये जो आउटपुट में देखने को नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो है मैं सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से और चलते हैं वेब पेज पे। तो यहाँ पे देखिए मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। तो देखिए जैसे ही रिफ्रेश कर रहा हूँ मैं, कितनी बार भी रिफ्रेश कर दूँ, वो जो कमेंट है मेरा वो यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हो रहा है। सिर्फ और सिर्फ जो है मेरा कंटेंट यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, जो कमेंट मैंने लगाया था वो डिस्प्ले नहीं हो रहा है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो आप HTML डॉक्यूमेंट में कमेंट को लगा सकते हैं। अब बात करते हैं अगले टैग की, जो कि है बी टैग, जिसको कि बोल्ड टैग भी बोला जाता है। तो इसकी अगर हम बात करें, ये क्या करता है, टेक्स्ट को बोल्ड करता है। मतलब कि जब भी आपको कोई भी टेक्स्ट को एम्फसाइज करना है, कोई ऐसे टेक्स्ट है आपके डॉक्यूमेंट में जिस पे कि आपको ज़्यादा जोर देना है, तो आप क्या कर सकते हैं, उनको बोल्ड कर सकते हैं। तो आपको करना क्या होता है, बी टैग लगाना होता है और जिन टेक्स्ट को आपको बोल्ड करना है वो लिख देने होते हैं और उसके बाद में बी टैग को क्लोज करना होता है, क्योंकि ये जो टैग है वो भी कैसा टैग है, कंटेनर टैग है, तो इसको भी क्लोज करने की रिक्वायरमेंट आपको होती है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे बी टैग लगाया है और हेलो के बाद में यहाँ पे बी टैग को क्लोज कर दिया है। तो जो हेलो होगा वो कैसा हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा। इसके बाद में देखिए फिर से बी टैग लगाया है और इसको जो है यहाँ पे क्लोज कराया, तो मतलब कि ये जितने भी टैग्स हैं ये सारे के सारे बोल्ड हो जाएंगे। तो चलिए इसको भी जो हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे करके दिखाता हूँ। तो अभी जो है मैं सारे टैग हटा देता हूँ ये, और यहाँ पे देखिए बी टैग को स्टार्ट कर दिया है और इसके बाद में जो है यहाँ पे दिस के बाद में बी टैग को क्लोज कर दे रहा हूँ। ये मैंने क्लोज कर दिया है। अब देखिए इसको सेव करके जो मैं वेब पेज को दिखाता हूँ, जो दिस होगा वो हमारा बोल्ड हो जाएगा, बाकी का पार्ट बोल्ड नहीं होगा।
देखिए यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं जो दिस है वो हमारा बोल्ड होके आ रहा है और बाकी का पार्ट जो है नॉर्मल आ रहा है। तो इस तरीके से बी टैग का काम जो है टेक्स्ट को बोल्ड करने का होता है। मुझे लग रहा है आप लोगों को ये टैग भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं अगले टैग की, जो कि है आई टैग, जिसको कि इटैलिक टैग भी बोला जाता है। तो देखिए इस टैग का यूज किया जाता है to draw the attention of reader toward any important information the italic tag is use. मतलब कि अगर आपके वेब पेज पे कोई ऐसे टेक्स्ट हैं जिसपे कि आप चाहते हैं कि रीडर की अटेंशन जाए, तो आप क्या कर सकते हैं, उन टेक्स्ट को इटैलिक कर सकते हैं इटैलिक टैग का यूज़ करके, जिसको कि हम आई टैग बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में देखिए, आई टैग को यूज़ करा है तो हेलो से पहले आई टैग को स्टार्ट करा है और हेलो के बाद में आई टैग को क्लोज कर दिया है। इसी तरीके से नेक्स्ट लाइन में आई टैग को स्टार्ट करा है और यहाँ पे जो है आई टैग को क्लोज कर दिया है। तो यहाँ पे होगा क्या, जो हेलो है वो क्या होगा, आपका इटैलिक होके आएगा। इटैलिक से क्या होता है, जो आपके टेक्स्ट होते हैं वो थोड़े से तिरछे हो जाते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमने हेलो लगाया है तो हेलो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा हो गया है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट लाइन की अगर हम बात करें तो पूरी लाइन पे जो आई टैग को लगाया है तो यहाँ पे पूरी लाइन कैसे हो गई है, देखिए थोड़ा सा जो है तिरछी हो गई है। तो इस तरीके से यही काम होता है इटैलिक टैग का। देखिए इसको जो मैं आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो है मान लीजिए बी टैग की जगह मैं कर देता हूँ आई टैग, यहाँ पे जो है आई टैग मैं कर देता हूँ और अब जो है इसको सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस से और चलते हैं वेब पेज पे। तो देखिए हमारा बी टैग लगा हुआ था तो यहाँ पे बोल्ड हो रहा था, अब क्या हो जाएगा, ये इटैलिक हो जाएगा, मतलब कि थोड़ा सा तिरछा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ मैं तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारा दिस है वो कैसा हो गया है, थोड़ा सा इटैलिक हो गया है। तो जहाँ पे भी आप इस टैग को अप्लाई करेंगे कैसे हो जाएंगे आपके टैग्स, थोड़े से तिरछे हो जाएंगे। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा इटैलिक टैग का काम क्या होता है। बात करते हैं अगले टैग की, जो कि है अंडरलाइन टैग। तो इस टैग का यूज किया जाता है अंडरलाइन को लगाने के लिए, मतलब कि टेक्स्ट के नीचे अगर आपको लाइन चाहिए तो आप कर सकते हैं you tag का यूज, जो कि आपका अंडरलाइन टैग होता है। इसके अलावा जो है आप इसको मिस स्पेल्ड वर्ड को डिस्प्ले कराने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो है हेलो पे देखिए मैंने लगा दिया है you tag, तो यहाँ पे हेलो के बाद में you tag को क्लोज कर दिया है और इसके बाद में जो है इस पूरी लाइन पे you tag को लगा दिया है। तो इस कोड से क्या होगा, जो हेलो है उसके नीचे लाइन आ जाएगी और इसके बाद में दूसरी लाइन है उसके नीचे भी आपको लाइन देखने को मिलेगी, क्योंकि इस पूरे लाइन के लिए हमने लगाया है you tag. तो यहाँ पे देखिए पूरे टेक्स्ट के नीचे जो है क्या आ रही है, एक लाइन आ रही है। तो इस तरीके से अगर आप चाहते हैं टेक्स्ट के अंडर लाइन को अप्लाई करना तो you tag की हेल्प से कर सकते हैं। देखिए इसको भी जल्दी से मैं प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो आई लगाया है यहाँ पे मैं कर देता हूँ यू और जो है इसको मैं कंट्रोल एस से सेव कर देता हूँ। चलते हैं वेब पेज पे। यहाँ पे देखिए इस पेज को मैं रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देखिए अभी कैसा हो रहा है, ये तिरछा हो रहा है। अब ये नॉर्मल हो जाएगा और इसके नीचे क्या हो जाएगी, एक लाइन आ जाएगी। देखिए यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर देता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लाइन अप्लाई हो गई है। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा you tag का काम क्या होता है। और यहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट टैग थे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। अब हम डिस्कस करेंगे सी एस एस को, जिसकी की फुल फॉर्म होती है कैस्केडिंग स्टाइल शीट। तो स्टूडेंट इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे हम अगले वीडियो में। आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और जो पार्ट टू वीडियो होगा इस चैप्टर का, उसमें जो हम डिस्कस करेंगे कैस्केडिंग स्टाइल शीट को कि सी एस एस एक्चुअली में होती क्या है और इसको किस तरीके से जो हम अपने HTML कोड में अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.